हेलो दोस्तों, स्वागत है Polytechnic Studies पे। मैं हूं आर के सिंह एंड हम लोग कंटिन्यू कर रहे थे Applied Physics 2 चैप्टर चल रहा था optics. तो दोस्तों हम लोगों ने प्रीवियस लेक्चर में बात किए थे सिंपल माइक्रोस्कोप के बारे में, उसका वर्किंग प्रिंसिपल देखा था, then उसके बाद हम लोगों ने उसका स्ट्रक्चर भी देखा था एंड मैग्निफिकेशन जो पावर होता है वो भी हम लोगों ने डिराइव किया था एंड सबके आखिर में हम लोगों ने सिंपल माइक्रोस्कोप का जो यूज़ होता है वो देख लिए थे। अगर आपने प्रीवियस लेक्चर नहीं देखे हैं तो डेफिनेटली प्रीवियस लेक्चर जो है देख लीजिए। तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको मिल जाएगा Applied Physics 2 प्लेलिस्ट का लिंक। उस लिंक पे क्लिक करते ही डायरेक्ट चले जाएंगे आप लोग प्लेलिस्ट में। प्लेलिस्ट में आपको सारे क्लासेस जो है अवेलेबल हो जाएगा, वहाँ से आप प्रीवियस लेक्चर जो है देख सकते हैं। तो दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं कंपाउंड माइक्रोस्कोप के बारे में। कंपाउंड माइक्रोस्कोप, ठीक है, तो हेडिंग लगाते हैं कंपाउंड माइक्रोस्कोप। Compound microscope. तो दोस्तों कंपाउंड माइक्रोस्कोप में क्या होता है कि यहाँ पे दो कन्वेक्स लेंस का इस्तेमाल किया जाता है, दो कन्वेक्स लेंस का इस्तेमाल किया जाता है एंड सिंपल माइक्रोस्कोप के लिए सिर्फ एक ही कन्वेक्स लेंस का जो है इस्तेमाल किया गया था। यहाँ पे आपका दो कन्वेक्स लेंस का इस्तेमाल किया जाएगा। ओके, ठीक है, तो सिंपल सा डेफिनेशन लिख लेते हैं। Compound, compound microscope consist of two convex lens, two convex lenses coaxially separated by, coaxially separated by some distance, ठीक है, coaxially separated by same distance। इसका मतलब क्या है कि कंपाउंड माइक्रोस्कोप में आपका दो लेंस होता है, दो कन्वेक्स लेंस का इस्तेमाल किया जाता है एंड दोनों को ही एक ही एक्सिस में जो है रखा जाता है। जैसे कि यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ आपको, this is our first lens, ठीक है, एंड ये है हमारा सेकंड लेंस। ओके, दोनों का जो प्रिंसिपल एक्सिस है वो आपका एक ही रहने वाला है। This is our principal axis, ठीक है। तो कुछ इस तरह से रखा जाता है एंड इन दोनों के लेंस में थोड़ा सा जो है डिस्टेंस रखा जाता है, डिस्टेंस मेंटेन किया जाता है। ओके, ठीक है, ये हमारा हो गया डिस्टेंस, जिससे कि इसको इन दोनों लेंसेज को जो है सेपरेट करके रखा गया है। ठीक है दोस्तों, चलो अब क्या है कि एक लेंस के इधर से हम लोग देखेंगे, दूसरा लेंस पे हम लोग ऑब्जेक्ट को रखेंगे। ठीक है, मान लेते हैं हम लोगों ने जो है ऑब्जेक्ट को यहाँ पे रखे हैं एंड हम लोग जो है इधर से जो है देखेंगे, इधर से देखेंगे, चलो ये मेरा आँख हो गया, ओके, ठीक है, तो हम लोग इधर से देखेंगे तो इस लेंस को हम लोग कहते हैं ऑब्जेक्टिव। ठीक है, this lens is called objective, ऑब्जेक्टिव एंड इसको हम लोग कहते हैं आई पीस, ठीक है, आई पीस। ओके, तो अगर आप ऑब्जेक्टिव का डेफिनेशन लिखना चाहते हैं तो कुछ इस तरह से हम लोग ऑब्जेक्टिव के बारे में लिख सकते हैं। The lens, the convex lens, convex lens, the convex lens nearer to, nearer to the object, to the object is called, is called objective. ठीक है, ऑब्जेक्टिव किसको कहेंगे? जो कि ऑब्जेक्ट के पास जिस लेंस को रखा गया है उसको हम लोग ऑब्जेक्टिव कहते हैं। And the, the convex lens, and the, and the convex lens through which, uh, the convex lens through which final image is seen by us is called, is called eyepiece. ठीक है, बात समझ में आया? आई पीस किसे कहते हैं एंड ऑब्जेक्टिव किसे कहते हैं? ऑब्जेक्टिव उस लेंस को हम लोग कहते हैं जिस लेंस को हम लोग ऑब्जेक्ट के पास रखते हैं। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे हम लोग ने ऑब्जेक्ट को रखे हैं एंड ये है वो लेंस जिसको हम लोग ऑब्जेक्टिव कहेंगे। ठीक है, एंड ये जो है हमारा दूसरा लेंस जिसके थ्रू हम लोग फाइनल इमेज को देखते हैं, जिसके थ्रू हम लोग देखते हैं इमेज को, उसको हम लोग कहते हैं आई पीस। ओके, बात समझ में आया? सिंपल सा कंसेप्ट है। अभी हम लोग डायरेक्ट चले जाते हैं वर्किंग प्रिंसिपल में। What is the working principle of compound microscope. ठीक है, अभी आप लोग जो है थोड़ा सा हेडिंग डाल सकते हैं, मैं थोड़ा सा ही बात लिखाऊंगा, सिंपल एकदम डायरेक्ट जो पॉइंट है हमारा उसी को मैं बताऊंगा सिर्फ। चलो, तो इसको मैं अभी जो है अभी हम लोग क्या देखने वाले हैं, working principle of compound microscope. Working principle, working principle of compound microscope. तो यहाँ पे क्या है, the objective lens of a compound microscope, the objective lens of the, of the, of the compound microscope, uh, form, real form real inverted, real inverted and, uh, किस तरह का इमेज फॉर्म करता है objective lens, real image form करता है, इन्वर्टेड फॉर्म करता है एंड मैग्नीफाइड इमेज जो है फॉर्म करता है, एंड, एंड मैग्नीफाइड इमेज। ठीक है, ये तो पहला, पहला बात हो गया कि जो ऑब्जेक्टिव लेंस है वो किस तरह का इमेज फॉर्म करता है, वो आपका real inverted and magnified image जो है फॉर्म करता है। Okay, image of the object, इस बात को पूरा लिख लीजिए आप, ऑफ द ऑब्जेक्ट। ओके, ये तो पहला कंडीशन हो, पहला काम हो गया, पहला प्रिंसिपल जो एक लेंस का काम हो गया। बाकी दूसरा लेंस का क्या काम है, दूसरा लेंस का काम है, अ, दिस इमेज जो कि फॉर्म हुआ है, this image, image formed by, formed by the objective, objective serves as the object of, object of eyepiece, object of eyepiece. ठीक है, and, and, and the eyepiece, and the eyepiece, and the eyepiece, and the eyepiece, and the eyepiece produces the final image, and the eyepiece produces the final image. ठीक है, and the object and the eyepiece produces the final image which is enlarged and virtual, which is, uh, which is enlarged and virtual. ठीक है, अब ये हो गया हमारा वर्किंग प्रिंसिपल। बात समझ में आया क्या लिखा मैंने? चलो मैं इसको आपको समझा देता हूँ एंड थोड़ा सा डायग्राम ड्रॉ करके भी आप लोगों को समझा देता हूँ। The objective lens of the compound microscope form real inverted and magnified image of the object. Okay, तो पहले बात तो ये हो गया, uh, this is our objective and this is our eyepiece. ठीक है, ये आपका एक ही प्रिंसिपल एक्सिस में रहेगा। ठीक है, तो हम लोगों ने जो है यहाँ पे ऑब्जेक्ट को रखा, हम लोगों ने जो है यहाँ पे ऑब्जेक्ट को रखा, तो यहाँ से एक रे जाएगा, ठीक है, यहाँ से एक रे जाएगा एंड आई ये इस ऑप्टिकल सेंटर से होते हुए जाएगा एंड ये जो रे आपका parallel to the principal axis गया वो रिफ्रैक्टेड होने के बाद फोकस से होते हुए निकल, निकलता है। ठीक है, ओके, चलो मान लेते हैं यहाँ पे आके मिला, ठीक है। ओके, तो ये जो ऑब्जेक्टिव है हमारा दोस्तों, ये एक इमेज फॉर्म करेगा यहाँ पे, दैट इज आवर इमेज, ठीक है। ये हमारा जो है इमेज फॉर्म हुआ है, वो कौन सा लेंस फॉर्म किया है, ऑब्जेक्टिव। एंड ये इमेज आपका क्या है, रियल इमेज है, ठीक है, क्योंकि ये दोनों रेस जाके एक जगह पे मिल रहा है। एंड ये आपका इन्वर्टेड है क्योंकि ये आपका उल्टा हुआ है, एंड ये आपका मैग्नीफाइड है, इससे थोड़ा सा ये बड़ा होगा। ओके, तो अब ये जो लेंस है, इस लेंस के बारे में क्या कहा गया है, this image formed by the objective serves as the object of eyepiece, ठीक है। इस बात का अर्थ क्या है कि इस लेंस से जो इमेज फॉर्म हुआ है, ये वाला इमेज, यही इमेज अब क्या होगा, इस लेंस के लिए ऑब्जेक्ट का काम करेगा। ओके, एंड यहाँ पे हम लोग क्या देखेंगे, यहाँ पे अगर हम लोग देखते हैं तो कुछ इस तरह से देखेंगे। ओके, ये हम लोग कुछ इस तरह से देखेंगे। ओके, तो ये इधर चला जाएगा डायरेक्ट। एंड अच्छा चलो इस लेंस को थोड़ा सा हमें बड़ा करके ड्रॉ करना है, तो मैं रे डायग्राम को कंप्लीट कर पाऊँगा। ओके, ये हम लोगों ने इस लेंस को थोड़ा सा बड़ा कर दिया, ठीक है। तो देखो अब यहाँ से जो दूसरा पॉइंट है वो कैसे जाएगा, वो ऐसे जाएगा, डायरेक्ट ऐसे जाएगा, ठीक है, इस प्रिंसिपल एक्सिस के आपका पैरेलल जाएगा। एंड यहाँ से जो है ये आपका फोकस अगर होता है तो ये इस तरह से निकलेगा, ठीक है, ये जो है आपका इस तरह से निकलेगा। अभी क्या है, अभी ये जो रे है इसको अगर हम लोग लंबा कर देते हैं तो, एंड ये जो रे है इसको हम लोग ड्रॉ करते हैं इधर, तो देखो ये जो इमेज है ये कुछ इस जगह पे फॉर्म हो रहा है थोड़ा। ओके, ठीक है, ये कुछ इस जगह के फॉर्म हो रहा है। तो ये हमारा हो गया फाइनल इमेज। तो फर्स्ट इमेज क्या है, फर्स्ट इमेज इतना सा मैग्नीफाइड हुआ था, एंड जब हम लोग आईपीस के थ्रू देख रहे थे तो यहाँ पे हमें और भी ज़्यादा बड़ा जो है इमेज मिल रहा है। This is the final image and this is the first image formed by the objective. Objective के द्वारा बनाया गया इमेज ये है, ठीक है, यही इस लेंस के लिए ऑब्जेक्ट की तरह काम करेगा। एंड इसका जो इमेज फॉर्म होगा, इस इमेज का जो दूसरा इमेज फॉर्म होगा वो यहाँ पे फॉर्म होगा, ठीक है, वो यहाँ पे जो है फॉर्म होगा। एंड ये होगा आपका magnified and virtual image. Definitely ये आपका वर्चुअल इमेज होगा, क्योंकि ये जो रेस है ये रेस तो इधर जाके मिलेगा ना, लेकिन हमें ऐसा लगेगा कि यहाँ से जो है आ रहा है, तो this image is virtual image. तो यही है हमारा वर्किंग प्रिंसिपल, ठीक है, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं, बस ये वर्किंग प्रिंसिपल आप लोग याद कर लीजिए। एंड उसके साथ साथ ये डायग्राम को भी आप लोग अगर समझ गए होंगे तो फिर कोई दिक्कत नहीं, ठीक है।
चलो तो आगे बढ़ते हैं हम लोग। अभी हम लोग चले जाएंगे direct magnification power, magnifying power. तो मैग्नीफाइंग पावर दो तरह के होते हैं, मैंने बताया था आप लोगों को कि जब ये फाइनल इमेज किसी एक डिस्टिंक्ट डिस्टेंस में, इसी जगह में किसी एक डिस्टेंस में बनेगा, तो उसके लिए हम लोग क्या निकालेंगे, एंगुलर मैग्निफिकेशन। अगर ये जो इमेज है ये आपका इन्फिनिटी में बन रहा है, जस्ट लाइक देखो ये आपका ऐसे जो है ये इन्फिनिटी में चला जा रहा है, मतलब इमेज जो है वो इन्फिनिटी में बन रहा है, तो फिर उसको हम लोग कहेंगे क्या, आपका नॉर्मल एडजस्टमेंट। ओके, तो ऑलवेज याद रखिएगा, अगर किसी माइक्रोस्कोप के लिए आपको नॉर्मल एडजस्टमेंट पूछा जाएगा, नॉर्मल एडजस्टमेंट पे मैग्नीफाइंग पावर क्या है उसका फॉर्मूला अगर पूछा जाएगा, तो आप डेफिनेटली ये समझ लीजिएगा कि जो इमेज फॉर्म होगा, जो फाइनल इमेज फॉर्म होगा वो कहाँ पे फॉर्म होगा, वो आपका इन्फिनिटी डिस्टेंस में फॉर्म होगा। एंड जब भी आपको पूछा जाएगा कि कंपाउंड माइक्रोस्कोप के लिए या फिर सिंपल माइक्रोस्कोप के लिए जो एंगुलर मैग्नीफाइंग पावर है उसका फॉर्मूला क्या है, कहाँ पे इमेज फॉर्म होता है, तो आप लोग कहिएगा जो फाइनल इमेज फॉर्म होता है वो किसी डिस्टिंक्ट डिस्टेंस में फॉर्म होता है, ठीक है। वो आपका ये जो मैं दिखा रहा था आपको इसी बीच में किसी एक में होगा, इन्फिनिटी में नहीं होगा। ओके, किसी एक डिस्टिंक्ट डिस्टेंस में जो है वो आपका फॉर्म होगा। चलो एक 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 करके हम लोग अभी मैग्नीफाइंग पावर को देख लेते हैं। इस बात को अगर आप लोगों ने लिख लिए हैं तो कोई कोई नहीं, नहीं लिखे हैं तो फिर वीडियो को थोड़ा सा पीछे ले जाके आप लोग जो है लिख सकते हैं, वीडियो को पॉज करके भी आप लोग लिख सकते हैं। बहुत सारे तरीके हैं, अगर आप लिखना चाहते हैं तो तरीके बहुत हैं, सिर्फ क्या कहता है ना उसको कि मन में जो है वो होना चाहिए, ठीक है, विलिंग होना चाहिए, इच्छा होना चाहिए, तभी जाके आपको रास्ता मिलेगा। अगर आप करना ही नहीं चाहते हैं तो बहाने तो हज़ार मिल जाएंगे, बहाने हज़ार हैं, अगर आप करना चाहते हैं तो उसका रास्ता भी मिल जाएगा, सिर्फ करने की जो इच्छा है वो होना चाहिए, ठीक है। चलो अब हम लोग देखेंगे क्या angular magnifying power, magnifying power, angular magnifying power, ठीक है, एम। एंगुलर मैग्नीफाइंग पावर को हम लोग कुछ इस तरह से लिखते हैं। देखो इसका मैं डेरिवेशन बिल्कुल नहीं कराऊंगा क्योंकि डेरिवेशन जो है वो बहुत लंबा है, ठीक है, एंड एग्ज़ाम में इसको पूछा भी नहीं जाएगा, पूछने का चांसेस जो है बहुत ही कम है, तो इसीलिए मैं डायरेक्ट फॉर्मूला पे चला जाता हूँ। ओके, तो डायरेक्ट फॉर्मूला हमारा कुछ इस तरह से कहता है, one minus V zero by F, ठीक है। अब ये एफ कौन सा लेंगे, फोकल डिस्टेंस कौन सा लेंगे, ओ। ओके, ओ बोले तो क्या, ऑब्जेक्टिव लेंस का, ठीक है। ये हमारा पहला हो गया। मल्टीप्लाई हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, मल्टीप्लाई हम लोग करेंगे वन प्लस ये होगा आपका D and this is our F E, ठीक है। एफ ई बोले तो क्या, फोकल लेंथ ऑफ आई पीस, ठीक है। दिस इज आवर फॉर्मूला, ये फॉर्मूला आप लोग याद रखिएगा। यहाँ पे कौन सा चीज़ क्या है, V zero is equal to image distance, image distance, distance from objective, ठीक है, objective, okay, image distance from objective. जो ऑब्जेक्टिव लेंस था वो जो पहला इमेज बना रहा था, ठीक है, उसका लेंथ हम लोग यहाँ पे मेजर करेंगे, उसका डिस्टेंस मेजर करेंगे। चलो इधर पिक्चर को फिर से ड्रॉ कर देता हूँ तो बेहतर रहेगा। ओके, यहाँ पे हम लोगों ने जो है ऑब्जेक्ट को रखे हैं एंड यहाँ पे आपका एक इमेज फॉर्म हो रहा है, आ, कुछ इस तरह से फॉर्म हो रहा है ये आपका, ठीक है, इस तरह से फॉर्म हो रहा था। एंड यहाँ से जो है ये आपका ऐसे आ रहा था, ऐसे आ रहा था एंड ऐसे गया था, फिर ऐसे आ रहा था। ओके, तो यहाँ पे ये आपका इमेज मान लेते हैं, ये इमेज फॉर्म हुआ है, क्योंकि हम लोग जो है एंगुलर मैग्नीफाइंग पावर निकाल रहे हैं तो इमेज जो है वो इसी किसी रेंज में आपका फॉर्म होगा, जो ये फाइनल इमेज है, ठीक है। तो देखो वी ज़ीरो क्या है, वी ज़ीरो है इस पॉइंट से लेके ऑब्जेक्टिव लेंस से लेके इस इमेज का distance, this is our V zero, ठीक है, this is our V zero. And इस लेंस का जो फोकल लेंथ होगा उसी को हम लोग कहते हैं F zero, focal length of objective, ठीक है, focal length of objective. And D क्या है, final image distance, final image distance, ठीक है, final image distance from eyepiece, okay. And F E क्या है, focal length of, focal length of eyepiece, okay. चलो इस फॉर्मूला को आप लोग याद रख लीजिएगा, क्योंकि अगर न्यूमेरिकल पूछा जाता है तो आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए, ठीक है, फॉर्मूला जो है याद होना चाहिए, तभी जाके आप न्यूमेरिकल प्रॉब्लम जो है सॉल्व कर सकते हैं। जनरली ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट से जो है न्यूमेरिकल पूछने की संभावना बहुत कम है, अगर पूछा जाता है तो बहुत ही सिंपल सवाल पूछा जाएगा, ओके। तो फिर भी आप लोग इसको याद रखेंगे तो बेहतर रहेगा आप लोगों के लिए, क्योंकि कोई भी चांस जो है हम लोग छोड़ेंगे नहीं, ओके। अगर बाई चांस आपको पूछ लिया जाए तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप लोगों को पता नहीं है, ठीक है ना। थोड़ा सा प्रैक्टिस करेंगे तो ये सभी चीज़ें जो चीज़ें जो है बहुत ही आसान हो जाएगा। एंड Diploma Engineering में खास करके जो 1st semester and सेकंड सेमेस्टर के जो सिलेबस होते हैं वो बहुत ही ईजी होता है।
ठीक है। मेरे हिसाब से तो पूरा डिप्लोमा इंजीनियरिंग इज ईजी है, बहुत ही ईजी है, ठीक है। सिर्फ आपको जो है कंसिस्टेंसी रखना है, क्लासेस रेगुलरली करते रहना है, प्रैक्टिस करते रहना है एंड पढ़ते रहना है। ओके, मेरी तरफ से मैं जितना हो सके आपको हेल्प करूँगा, डेफिनेटली मैं हेल्प करता रहूँगा ऑलवेज। एंड खास करके जो Civil Engineering के स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, उन लोगों को मैं फर्स्ट ईयर से लेके लास्ट ईयर तक गाइड कर सकूँगा, ठीक है। ओके, चलो, तो ये हमारा मैग्नीफाइंग पावर हो गया, एंगुलर मैग्नीफाइंग पावर। अभी हम लोग बात करेंगे क्या, अभी हम लोग बात करेंगे आपका नॉर्मल एडजस्टमेंट पे जो आपका मैग्नीफाइंग पावर होता है वो हम लोग देखेंगे। Magnifying power at normal adjustment, adjustment, ठीक है, नॉर्मल एडजस्टमेंट पे हम लोग मैग्नीफाइंग पावर देखने वाले हैं। तो इस केस में जो इमेज फॉर्म होगा वो आपका इन्फिनिटी में होगा, ठीक है। ये जो इमेज फॉर्म होगा वो इन्फिनिटी में होगा, इन्फिनिटी डिस्टेंस में इमेज फॉर्म होगा। आई पीस से जो फाइनल इमेज फॉर्म होगा वो इन्फिनिटी डिस्टेंस में फॉर्म होगा। तो in that case we can say, ठीक है, in that case we can say magnifying power of the compound microscope is the magnifying power of objective into magnifying power of eyepiece, ठीक है। एम ज़ीरो एम ई, अगर आपको इसका मैग्नीफाइंग पावर पता है, ठीक है, एंड आई पीस का मैग्नीफाइंग पावर पता है तो उन दोनों का प्रोडक्ट निकाल लीजिएगा तो हो जाएगा। एंड इसका ही एक सिंपलर फॉर्म है, क्या है simpler form, V zero by U zero into, यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे होगा आपका image distance by focal length, okay, image distance by focal length, ठीक है ना। तो ये होता है आपका नॉर्मल एडजस्टमेंट। ओके, अगर इन केस आपको जो है नॉर्मल एडजस्टमेंट बता दिया गया है एंड ये जो इमेज फॉर्म हो रहा है इसका डिस्टेंस बता दिया गया है, ठीक है, ये तो नॉर्मली आपका इन्फिनिटी में होता है, लेकिन फिर भी आपको अगर आ, कुछ लंबा सा जो है डिस्टेंस दे दिया गया है तो फिर आप ये वाला जो है फॉर्मूला यूज़ करके निकाल सकते हैं magnifying power of compound microscope. तो this is our magnifying power, ठीक है, in case of compound microscope, ठीक है। एंड एक और फॉर्मूला है जो दोस्तों, एक और फॉर्मूला है, अगर आपको इन दोनों लेंस के बीच में डिस्टेंस बताया गया है कि दोनों लेंस को इतने डिस्टेंस में सेपरेट करके रखा गया है, तो इन that case हम लोग कह सकते हैं, इन that case हम लोग क्या कह सकते हैं दोस्तों, ये जो है L by F zero into D by F E, ठीक है, into D by F E, तो ये फॉर्मूला हम लोग जो है लगा सकते हैं। ओके, ये फॉर्मूला जो है हम लोग जो है लगा सकते हैं। या फिर ये वाला जो केस है इसका मतलब क्या है, देखो यही इसी केस का ये अपग्रेडेड वर्जन है। तो यहाँ पे ये जो एल है दोस्तों, ये एल का मतलब क्या है, इन दोनों के बीच में डिस्टेंस, ठीक है, इन दोनों लेंस के बीच में डिस्टेंस। तो हम लोग ये भी कह सकते हैं जब हमारा पहला इमेज, जब हमारा पहला इमेज मतलब इस लेंस से जो इमेज बन रहा है वो very close to, very close to eyepiece हो रहा है, ठीक है, very close to eyepiece, then हम लोग ये जो फॉर्मूला है इसको हम लोग वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, ओके। बाकी फॉर्मूला तो यही है आपका, इसी फॉर्मूला को अपग्रेडेड करके यहाँ पे लिखा गया है, ठीक है। चलो, तो हम लोगों ने अभी जो है देख लिए हैं क्या, magnifying power of compound microscope. अभी कुछ यूजेस देख लेते हैं। यहाँ से अगर कोई न्यूमेरिकल बनता है तो फिर मैं डेफिनेटली आप लोगों को कराऊंगा, ठीक है। अगर न्यूमेरिकल बनता है तो फिर डेफिनेटली मैं जो हो आपको न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सॉल्व कराऊंगा यहाँ से भी। अगर नहीं बनता है तो फिर नहीं कराऊंगा, ठीक है, क्योंकि ज़्यादा करने से उतना ज़्यादा हमें फ़ायदा नहीं होने वाला, टाइम बहुत शॉर्ट है। टाइम अगर बहुत ज़्यादा होता तो फिर हम लोग ज़्यादा ज़्यादा जो है डीप में स्टडी करते, ओके। लेकिन फ़िलहाल टाइम बहुत कम है तो हम लोग अननेसेसरी चीज़ों को यहाँ पे नहीं डिस्कस करेंगे, अननेसेसरी चीज़ें हम लोग जो है डिस्कस नहीं करेंगे। चलो अभी चले आते हैं हम लोग एप्लीकेशन ऑफ कंपाउंड माइक्रोस्कोप। तो इधर कितना दिख रहा है, चलो इधर यहाँ से लिख रहा हूँ application, application of, of compound microscope, okay. Heading डाल लीजिए एप्लीकेशन ऑफ कंपाउंड माइक्रोस्कोप। तो फर्स्ट एप्लीकेशन कह रहा है a compound microscope is of great use in pathology labs so as to identify disease, okay. It is, uh, it is used in pathology laboratories to identify, identify diseases, ठीक है, टू आइडेंटिफाई डिजीजेस। अच्छा, डिजीजेस स्पेलिंग गलत हो गया, D I S E A S E S, diseases, diseases मतलब बीमारी, ठीक है। तो पैथोलॉजी लैब, लैब जो है उसको क्या कहते हैं, जहाँ पे ब्लड टेस्ट होता है, यूरिन टेस्ट होता है, बहुत तरह के टेस्ट जो होता है, ठीक है, तो उसको हम लोग कहते हैं पैथोलॉजी लैब्स, ठीक है, पैथोलॉजी लैब्स। तो पैथोलॉजी लैब में कंपाउंड माइक्रोस्कोप बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है, मेडिकल साइंस में बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है, ठीक है, ओके। चलो इसके बाद दूसरा, it has vital role in forensic science. Forensic science अब क्या होता है, forensic science, forensic F O R E N S I C, forensic science. Forensic science क्या होता है दोस्तों, जहाँ पे बहुत ही बहुत ही सावधानी के साथ चीज़ों को जो है आपका एग्जामिन किया जाता है। जैसे कि कोई मर्डर केस है, फिंगरप्रिंट लेना है, ठीक है, एंड इस तरह के बहुत सारे डिफ़िकल्ट जो केस होते हैं उसको हम लोग, अ, कहाँ पे सेंड करते हैं, फॉरेंसिक में, ठीक है, ताकि कोई एविडेंस जो है मिल जाए। तो आप लोगों ने सीआईडी तो देखा होगा, सीआईडी, ठीक है, सीआईडी, सीआईडी, सीआईडी का जो हेड, अ, जो आपका हेडक्वार्टर रहता है, जो फॉरेंसिक लैब रहता है, ठीक है, वहाँ पे कंपाउंड माइक्रोस्कोप जो है बहुत ज़्यादा यूज़ होता है चीज़ों को बहुत ज़्यादा डीप से एग्जामिन करने के लिए, ताकि कोई क्लू मिल जाए, ठीक है, कोई क्राइम का जो है क्लू मिल जाए, ओके, ठीक है। चलो ये होता है हमारा दूसरा use. Then third use, third use अगर बत-, बताएंगे तो स्कूल में, कॉलेज में, लेबोरेटरी में आपका वेरियस एक्सपेरिमेंट में इसको यूज़ किया जाता है। Uh, for various, for various experiment, for various experiment in schools, colleges, okay, in school, college, school and colleges laboratories में, ओके, ठीक है, स्कूल कॉलेजेस के लेबोरेटरीज में बहुत तरह के एक्सपेरिमेंट करने के लिए कंपाउंड माइक्रोस्कोप जो है यूज़ किया जाता है, ओके, ठीक है। आ, दूसरा हम लोग it is biological, biology lab में तो हम लोगों ने बताया नहीं। अच्छा, it is used for, for it is, uh, it is used for, it is used for observing microorganisms, microbial world, microbial world, ठीक है। नया वायरस आ गया है, नया कोई बीमारी आ गया है, ठीक है, उसमें जो रीजन है, वायरस हो या फिर बैक्टीरिया हो या फिर कोई दूसरे तरह की चीज़ें हो, तो उसको ऑब्जर्व करने के लिए भी क्या किया जाता है, कंपाउंड माइक्रोस्कोप का यूज़ किया जाता है। जैसे कि अभी फ़िलहाल कोरोना चल रहा है, तो कोरोना को, कोरोना को जो स्ट्रक्चर है, ठीक है, उसको कैसे देखा गया है, उसको हम लोग जो कोरोना का स्ट्रक्चर जानते हैं ना, ठीक है, इंटरनेट में कोरोना का स्ट्रक्चर आपको मिल जाएगा, कौन, कोरोना का जो वायरस होता है वो कैसा दिखता है, तो वो कैसे पता चला, वो भी यहाँ से कंपाउंड माइक्रोस्कोप के सहारे देख के उसको पता चला है कि कोरोना वायरस जो होता है वो इस तरह का दिखता है। ओके, पांचवा देख लेते हैं। It is, it is largely used in biological research, researches, ठीक है, बायोलॉजिकल रिसर्चेस में बहुत ज़्यादा जो है यूज़ किया जाता है कंपाउंड माइक्रोस्कोप। जैसे कोई मेडिसिन, कोई बीमारी का कोई मेडिसिन ढूंढना है, ओके, मेडिसिन को टेस्ट करना है, मेडिसिन डालने के बाद क्या रिएक्शन मिल रहा है, तो वो सभी चीज़ें को जो है देखने के लिए रिसर्च, रिसर्च पर्पस के लिए यूज़ किया जाता है कंपाउंड माइक्रोस्कोप। ठीक है, चलिए ये तो कुछ हम लोग यूज़ लिख लिए हैं और भी यूजेस आपको मिल जाएगा। आ, तो हम लोग अभी कुछ एडवांटेजेस देख लेते हैं कि इसका कुछ एडवांटेजेस क्या-क्या है। ठीक है, सिंपल स्ट्रक्चर एंड अच्छा, इसका जो स्ट्रक-, इसका जो वर्किंग फंक्शन है वो बहुत ही सिंपली, सिंप्लिसिटी, बहुत ही सिंपल है एंड कन्वीनियंस, यूज़ करना जो है बहुत ही आपका आसान है। ओके, ठीक है, and smaller in size, smaller in size, तो साइज जो है बहुत ही छोटा होता है, जिसके लिए हम लोग कहीं पे भी इसको जो है ले जा सकते हैं। एंड, एंड यहाँ पे जो है, यहाँ पे इस माइक्रोस्कोप पे मल्टीपल लेंस का जो है इस्तेमाल किया जाता है, because of, uh, multiple lens, multiple lens, lens its magnifying, its magnifying and resolution is good enough, good enough, ठीक है, गुड इनफ। तो इसका जो मैग्नीफाइंग पावर होता है एंड, uh, जो रेजोल्यूशन होता है इसका बहुत ही अच्छा होता है, जिसके वजह से हम लोग इसको जो है ज़्यादा यूज़ करते हैं। This are the advantage of compound microscope. Okay दोस्तों, चलो तो इतना हम लोगों ने कंपाउंड माइक्रोस्कोप के बारे में सीखा। आज क्लास को जो है यही पे एंड करते हैं एंड नेक्स्ट क्लास में हम लोग बात करेंगे टेलीस्कोप के बारे में। ठीक है, आपके सिलेबस में टेलीस्कोप भी है थोड़ा सा, तो उसको भी डिस्कस कर लेंगे। एंड आखिर में बचेगा हमारा सिर्फ projection system, optical projection system. Okay, तो मतलब और भी दो क्लासेस आएगा, बहुत ही छोटे-छोटे क्लास आएगा, तीस मिनट के अंदर जो है क्लासेस को हम लोग फिनिश कर देंगे। ओके, एक एक क्लास तीस मिनट का आएगा। देन दोनों क्लास मैं रेगुलर डालने की कोशिश करूँगा एंड, uh, जो है हम लोग उसके बाद नेक्स्ट चैप्टर को स्टार्ट करेंगे, इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है, इलेक्ट्रोस्टैटिक। ओके दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना एंड अपना पढ़ाई जो है बराबर करते रहना। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। Thank you very much.